देखिए During का प्रयोग हम लोग कब करते हैं? When time and time interval is not fix या इनडेफिनिट, मतलब जब समय अंतराल मेंशन ना हो, मतलब उसका स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट आपको पता ना हो। चलिए इसको एग्जांपल के माध्यम से समझते हैं। देखिए, during his absence she stole his pen, मतलब उसकी अनुपस्थिति में उसने उसकी कलम चुराई, लेकिन यहाँ पर उसका एग्जैक्ट टाइम पता नहीं चल रहा है कि उसने कलम कब चुराई। चलिए इस चीज़ को और अच्छे से समझने के लिए एक और एग्जांपल लेते हैं। तो shops close during winter, winter में जो शॉप्स होती है, जो दुकानें होती है, वो क्या है, बंद है, बंद हो गई है। ठीक है, जो विंटर के समय में दुकानें क्या हो गई, बंद हो गई है। तो यहाँ पर भी जो विंटर है ये एक लॉन्ग ड्यूरेशन को डिनोट करता है और यहाँ से भी आपको एग्जैक्ट टाइम का पता नहीं चलता है। चलिए एक और एग्जाम्पल समझ देंगे। I will message you during vacation, मैं आपको कब मैसेज करूँगा, तो वोकेशन के टाइम। तो वेकेशन के टाइम मैं आपको मैसेज करूँगा, यहाँ पर भी आपको एग्जैक्ट टाइम नहीं पता चलेगा कि मैं आपको कब मैसेज करने वाला हूँ। ठीक है, तो आपने यहाँ पर समझा कि During के यूज तभी करते हैं जब समय क्लियर ना दिया हो। अब बात करते हैं Within की। तो Within का हम लोग तभी यूज करेंगे जब समय अंतराल स्टार्टिंग और एंड का पता हो। When starting and ending is no definite span, मतलब उसका स्टार्टिंग टाइम और एंडिंग टाइम आपको पता हो तब आपको Within के यूज करना है। चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं। Job will be completed within a week, मतलब जिस टाइम से बोला जा रहा है और उसका बोलने के टाइम से लेकर एक सप्ताह के अंदर तक जॉब क्या हो जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी। ठीक, इसमें आपको एग्जैक्ट टाइम पता चल रहा है, इसमें स्टार्टिंग टाइम और एंडिंग टाइम दोनों की इन्फॉर्मेशन मिल रही है। चलिए और एग्जाम्पल समझते हैं। You must reach the station within two hours, मतलब बोलने समय से लेकर जिस समय बोला जा रहा है उसके दो घंटे में आप वहाँ पे स्टेशन पे पहुँच जाएंगे। ठीक है, last example, he called within ten minutes, he will call within ten minutes, मतलब वह दस मिनट के अंदर बुलाएगा। ठीक, इसमें आपका स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट दोनों पता चल रहा है। तो अब यहाँ क्या समझने को मिला कि During के यूज तभी करते हैं जब समय अंतराल मेंशन ना हो। ठीक, और वहीं पर हम लोग Within के यूज तभी करेंगे जिसमें स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट दोनों पता हो।